नमस्कार, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग 27 जनवरी 2024 के दैनिक क्विज की चर्चा करेंगे, जो कि आपके आगामी संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से लाभदायक सिद्ध हो सकता है। तो आइए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। भारत फ्रांस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, प्रौद्योगिकी सहयोग को मजबूत करने के लिए 2023 में दूतावास में एक डीआरडीओ कार्यालय, डीआरडीओ का मतलब डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, जिसका मुख्यालय भारत के दिल्ली में अवस्थित है, तो इसका जो है दूतावास में खोला गया फ्रांस के। दूसरा है, फ्रांस के मुख्य आयात विमानन उत्पाद, मशीन उपकरण, विद्युत उपकरण और रासायनिक उत्पाद हैं। तीसरा कथन है, जुलाई 2022 में एफिल टावर से यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस लॉन्च किया गया, जो भारतीय आगंतुकों और एनआरआईज के लिए सुरक्षित और सुविधाजनक लेन देन की पेशकश करता है। तो इसमें कह रहा है कि इनमें से कितने कथन सही हैं, कोई एक सही है या कोई दो या सभी तीन या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका उत्तर आप लोग दें। इससे संबंधित आइए हम लोग खबर देख लेते हैं। तो द इंडियन एक्सप्रेस में आई हुई खबर है दोस्तों, इस बार के हमारे गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि फ्रांस के यहाँ पर देख सकते हैं प्रेसिडेंट मैक्रोन साहब, एमेनुअल मैक्रोन साहब इस बार के मुख्य अतिथि रहे हैं। दोस्तों, यह भारत और फ्रांस के बीच संबंधों में एक नई इबारत लिखी जा रही है। आप देख सकते हैं 25 year of strategic partnership, major pillar of cooperation, यानी डिफेंस के क्षेत्र में यह दूसरे स्थान पर आ गया है। 36 राफेल विमान हम लोगों ने फ्रांस से लिया। स्पेस के क्षेत्र में बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। आपने देखा ही है कि डीआरडीओ का कार्यालय खोला गया है। सिविल न्यूक्लियर कोऑपरेशन, तो यह फ्रांस पहला ऐसा देश था जो भारत के साथ परमाणु कार्यक्रम में, यहाँ पर देख सकते हैं, परमाणु ऊर्जा से संबंधित समझौता किया था। इकोनॉमिक के क्षेत्र में लार्जेस्ट इन्वेस्टर है। इसी तरह से डिजिटल एजुकेशन कम्युनिटी इन जो है फ्रांस, भारत में, भारत के लोग फ्रांस में रहते हैं। टूरिज्म, सभी क्षेत्रों में देखा जाए तो दोनों देशों के बीच संबंध प्रगाढ़ हो रहे हैं। भारत और फ्रांस के बीच 1948 में राजनयिक संबंध स्थापित हुए थे और उसके बाद यह छठवीं बार है जो कोई फ्रांस का राष्ट्राध्यक्ष भारत के यह जो है रिपब्लिक डे पर मुख्य अतिथि के रूप में आया है। तो भारत और फ्रांस के बीच गहरे रिश्ते को दर्शाने के लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, फ्रांस को अगर देखा जाए तो अटलांटिक ओशियन के तट पर स्थित है यह फ्रांस, जिसकी राजधानी पेरिस है, जो कि सीन नदी के किनारे बसा हुआ है। दोस्तों, जुलाई 2023 में यूपीआई एफिल टावर से लॉन्च किया गया था। यह कथन भी एकदम सत्य है। तो अब आशा करता हूं कि आप लोग इसका उत्तर दे चुके होंगे। तो पहला और दूसरा तो एकदम सही है, तीसरा यहाँ गलत है क्योंकि यह 2023 था ना कि 2022। तो ऐसे में कोई दो कथन अतः उत्तर बी होगा। अब बढ़ते हैं दूसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कितनी साड़ियों को भारत में जीआई टैग दिया गया है? निम्नलिखित में से तो यह जो चारों साड़ियां हैं, उप्पाडा जामदानी साड़ी, वेंकटगिरी साड़ी, मंगलगिरी साड़ी, धर्मावरम हैंडलूम पट्टू साड़ी। तो यह चारों साड़ियों की जो किस्में जो बनाई जाती हैं यह आंध्र प्रदेश से बिलोंग करती हैं। अब यहाँ पर आपको बताना है कि इसमें से कोई एक है या कोई दो है या कोई तीन है या सभी चारों को जीआई टैग मिला है। दोस्तों, जीआई टैग इस बार के अगर देखा जाए तो रिपब्लिक डे पर यहाँ पर चंदेरी से लेकर के कसाऊ तक गणतंत्र दिवस परेड में प्रदर्शनी होने वाली साड़ियों में 1900 किस्मों को इसमें प्रदर्शनी में शामिल किया गया, जो कि कल हुआ था। तो दोस्तों, यह भौगोलिक संकेतांक उत्पाद, यह इन उपरोक्त जो साड़ियां दी गई हैं वो भी जीआई टैग के अंतर्गत आती हैं या नहीं आती हैं, ये आपको बताना है। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारी साड़ियों को जीआई टैग दिया जा चुका है। तो दोस्तों, यह टैग 1999 के अनुसार जीआई टैग जारी किए जाते हैं। यह टैग भौगोलिक संकेतक रजिस्ट्री द्वारा उद्योग संवर्धन और अतिरिक्त व्यापार विभाग वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत जारी किया जाता है। दोस्तों, साल 2003 में इसके कानून के प्रभाव के आने के बाद 2004-5 में जीआई का पंजीकरण शुरू हुआ था और जिसमें से दार्जिलिंग टी पहला जीआई टैग मिला था। दोस्तों, अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे जो है जीआई टैग भारत को मिले। तो इस तरह से यह देख सकते हैं कि आंध्र प्रदेश की सभी साड़ियां जो उसमें दिया गया है उनको भी जीआई टैग दिया जा चुका है। इसके अलावा भी मध्य प्रदेश है, गुजरात है, वाराणसी की साड़ी, इन सब को जीआई टैग मिल चुका है। दोस्तों, इससे जो है उत्पादों की गुणवत्ता में वृद्धि होती है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसे ख्याति प्राप्त होती है, इसका कोई भी नकली रूप नहीं बेच सकता है और यह 10 साल के लिए जीआई टैग दिया जाता है। उसके बाद इसको फिर से किया जाता है, रिन्यूअल किया जाता है। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। और इसका उत्तर आप लोग दे सके होंगे, ये चारों होगा, अतः उत्तर इसमें डी होगा। तो यहाँ पर अब आते हैं तीसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर, वैभव फेलोशिप के संबंध में। इसे हम लोग सीएनए में भी चर्चा किए थे, तो आशा करता हूं इसका उत्तर आप लोग जरूर देंगे। जून 2023 में शुरू की गई वैभव फेलोशिप भारतीय संस्थानों के साथ अल्पकालिक सहयोग के लिए विदेश में रहने वाले भारतीय मूल के वैज्ञानिकों को आकर्षित करने के लिए डिजाइन की गई। दूसरा है, प्रत्येक चयनित वैभव फेलो को भारत में रहने के दौरान आवास के साथ साथ प्रति माह पांच लाख रुपया वजीफा मिलता। तीसरा, अध्येता मेजबान भारतीय संस्थाओं के साथ सहयोग करते हुए अधिकतम पांच वर्षों के लिए भारत में सालाना एक या दो महीने बिताने के लिए प्रतिबद्ध है। तो इनमें कितने कथन सही हैं? कोई एक, कोई दो, या सभी तीनों, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर आप दें। इससे संबंधित द हिंदू में आई हुई खबर थी, इसे हम लोग सीएनए में भी चर्चा किए थे। तो वैभव फेलोशिप परियोजना यह जो है 2023 में प्रारंभ की गई थी, प्रवासी वैज्ञानिकों के लिए है और इसमें जो है चार लाख रुपए मासिक फेलोशिप अनुदान मिलेगा। और भारतीय मूल के वैज्ञानिक या भारतीय वंश के भारत में एक मेजबान अनुसंधान प्रयोगशाला में एक वर्ष में तीन महीने तक और तीन साल तक बिताने के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आप लोग इसका उत्तर दे चुके होंगे। तो यहां पर उत्तर इसमें होगा केवल एक कथन सही है, वो भी पहला, दूसरा और तीसरा गलत है। पांच लाख की जगह यहाँ चार लाख होगा और वहां पर पांच वर्ष से तीन वर्ष, एक वर्ष व उसमें दो या तीन महीने या तीन वर्ष तक बिताने होते हैं। अब बढ़ते हैं चौथे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। भारत में वीरता पुरस्कारों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। स्वतंत्रता के बाद तीन वीरता पुरस्कार यानी परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र 26 जनवरी 1950 को भारत सरकार द्वारा स्थापित किए गए थे और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से प्रभावी माने गए थे। दूसरा, इसके बाद तीन अन्य वीरता पुरस्कारों में अशोक चक्र श्रेणी प्रथम, अशोक चक्र श्रेणी द्वितीय, अशोक चक्र श्रेणी तृतीय उन्नीस सौ बावन में शुरू किए गए और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से प्रभावी माने गए। और दोस्तों, जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ में इन पुरस्कारों का नाम बदलकर अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र कर दिया गया। तीसरा कथन है, इन पुरस्कारों का वरीयता क्रम परमवीर चक्र, फिर उसके बाद अशोक चक्र, फिर महावीर चक्र और कीर्ति चक्र, वीर चक्र और शौर्य चक्र है। तो इनमें से कितने कथन सही हैं आपको बताना है। इससे संबंधित भी यह खबर देख सकते हैं कि इस बार के रिपब्लिक डे पर यानी पचहत्तरवां रिपब्लिक डे गणतंत्र दिवस मनाया गया। प्रधान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने 80 अवार्ड यानी 6 कीर्ति और 16 शौर्य चक्र विजेता सशस्त्र बलों के लिए 80 वीरता पुरस्कारों की घोषणा हमारे देश की महिला राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने किया। तो यह जो है, यह तीनों जो अगर इसमें देखा जाए तो यह जो पुरस्कार हैं इनके बारे में, तो यह जो आपने उत्तर इसका अगर नहीं दिया होगा लेकिन दे दिए हैं, कंफर्म है, इसमें सभी तीनों सही होंगे। यह जो है पहला कथन ये एकदम सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है, इसे फैक्ट है, इसे ध्यान रखेंगे, इसको हमने प्रश्न के अंतर्गत ही ले लिया है। अब बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की ओर। 2013 में आया हुआ है, कीमतों के सामान्य स्तर में वृद्धि किसके कारण हो सकती है? मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि के कारण, उत्पादन के समग्र स्तर में कमी के, प्रभावी मांग में वृद्धि। तो नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके सही उत्तर चुने, केवल एक, केवल एक और दो, या दो और तीन, या एक दो तीन तीनों। तो दोस्तों इसमें 10 सेकंड का आपको समय दे रहे हैं, इसका उत्तर दें। तो कीमतों के सामान्य स्तर के में वृद्धि के कई कारक होते हैं, जैसे मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि, उत्पादन के कुल स्तर में कमी से भी जो है सामान्य स्तर में वृद्धि हो जाती है, प्रभावी मांग में वृद्धि, कभी-कभी देखते नहीं ट्रांसपोर्ट लोग, ट्रांसपोर्टर जो आंदोलन पे चले जाते हैं तो वस्तुओं की अभाव कमी हो जाती है, जो एक स्थान से दूसरे स्थान नहीं पहुंच पाता, ऐसे में भी वृद्धि हो जाती है। आय में वृद्धि भी कारण है, जनसंख्या का तेजी से बढ़ना भी, कई कारक आते हैं। तो आशा करता हूं कि इसका उत्तर आप लोग दे चुके होंगे, ये तीनों कारक इसमें आते हैं, अतः उत्तर इसका डी होगा। अब बढ़ते हैं आज के फैक्ट ऑफ द डे में। तो संविधान की कलाकृति, दोस्तों आप लोगों ने संविधान की पुस्तक देखी होगी, उसमें ढेर सारे चित्र बनाए गए हैं। तो वह जो है from Ram to Buddha, Akbar to Gandhi, यानी भगवान राम से लेकर के भगवान बुद्ध तक और अकबर से लेकर के गांधी तक को इसमें चित्रों में पिरोया गया है। तो राम से अकबर, अकबर से गांधी, संविधान पर कलाकृति, हाँ, तो इन्हें किसी ने चित्रित किया था। संविधान की दो प्रतियां, एक अंग्रेजी में और एक हिंदी में हस्तलिखित था, और उस पर ढेर सारी, ये देखिए ना, यहाँ पर आप देखोगे ये पेंटिंग्स आपको दिख रही होंगी, तो इसमें कुछ ना कुछ यह सूचना दे रही हैं। तो भारतीय संविधान न केवल दुनिया का सबसे लंबा लिखित संविधान है, बल्कि सबसे समृद्ध रूप से यह सचित्र भी है। तो इसके सभी 22 हिस्सों में हाथ हस्तलिखित यह चित्रित इसमें चित्र हैं और इसके पृष्ठ विस्तृत सीमाओं से सजाए गए हैं। तो संविधान के सुलेखक प्रेम बिहारी नारायण रायजादा द्वारा हस्तलिखित था। तो चित्रों की कल्पना और कार्यान्वयन शांति निकेतन में कलाकार शिक्षक नंदलाल बोस और उनकी टीम द्वारा तैयार किया गया था। तो दोस्तों इसमें सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर स्वतंत्रता संग्राम, रामायण और महाभारत के दृश्य भी आपको मिलेंगे। तो चित्र में भारत के विविध भूगोल को भी दर्शाया गया, जिसमें रेगिस्तान में ऊंटों से लेकर हिमालय तक की यात्रा का इसमें चित्र शामिल है। तो इस तरह से यह संविधान की सामग्री का चित्रण नहीं चित्रण नहीं करें, बल्कि वह भारत के इतिहास को वैसा ही रख रहे हैं जैसा उन्होंने देखा था। वर्तमान समय के विद्वानों और इतिहासकारों में इस अनुक्रम के बारे में कुछ असहमति हम मान सकते हैं, लेकिन उस समय यह इतिहास, तो शिव कुमार जी यह, यह पूरा इन्होंने इसमें पूरा बताया है कि किस भाग में क्या क्या लिखा गया है। तो नंदलाल बोस को यह कार्य सौंपा गया था और महात्मा गांधी के करीबी सहयोगी उन्होंने 1938 में गुजरात के बारदोली के पास हरिपुरा में कांग्रेस सत्र के लिए पोस्टर भी डिजाइन किया था। तो संविधान पर बोस ने सहयोगियों की एक टीम के साथ काम किया, जिसमें करीबी परिवार के सदस्य, उनके छात्र और साथी कलाकार शामिल थे। तो इनमें कृपाल सिंह शेखावत, ए पेरुमल और धीरेन्द्र करण देव बर्मन भी शामिल थे। तो प्रस्तावना पृष्ठ में राम मनोहर सिन्हा द्वारा बनाया गया जो है चित्र बहुत जटिल पैटर्न है और उनके हस्ताक्षर हैं, जबकि दीनानाथ भार्गव ने राष्ट्रीय प्रतीक अशोक के चिन्ह स्तंभ को भी रेखा चित्र बनाया है। तो शिव कुमार जी ने यही बताया है कि नंदलाल के कागजात से मिले एक नोट से पता चलता है कि इस ऐतिहासिक दृश्य को चित्रित करने के लिए 25 रुपया प्रत्येक के लिए, प्रत्येक चित्र के लिए भुगतान किया गया था। तो इसमें जो है इतिहास और धर्म से, यानी सिंधु घाटी से खोदी गई बुल सील संविधान में पहला सचित्र प्रतिनिधित्व है, जो कि भाग एक संघ और उसके क्षेत्र। इसी तरह से भाग दो में देखा जाए तो नागरिकता है, तो इसमें जो है पुरुष तपस्वी व्यक्ति ध्यानपूर्वक वातावरण में प्रार्थना कर रहा है। इसी तरह से भाग पांच में दिखाई देने वाला आश्रम बुद्ध केंद्रीय व्यक्ति है, जो एक शांत वातावरण शिष्यों, जानवरों और पक्षियों से घिरे हुए हैं। तो इस तरह से भाग छह में चौबीसवें जैन तीर्थंकर महावीर की एक छवि इसमें उकेरी गई है। इसी तरह से भाग यहाँ पर देख सकते हैं कि तेरह में महाबलीपुरम और गंगा के पृथ्वी पर अवतरण की भी मूर्तियां दिखाई गई हैं। इसी तरह से राज्य के नीति सिद्धांतों में भाग चार में महाभारत के कुछ दृश्य, अर्जुन और कृष्ण के बीच चर्चा को भी दिखाया गया है। मौलिक अधिकारों पर कलाकारों ने रामायण की ओर रुख किया है। इसमें युद्ध के बाद घर लौटते समय राम, लक्ष्मण और सीता का रेखा चित्र है। तो संविधान के भाग सात में सम्राट अशोक को एक हाथी पर बैठे हुए और बौद्ध धर्म का प्रचार करते हुए देखा गया है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि हर भाग में कुछ ना कुछ, यहाँ पर आप देख सकते हैं भाग पंद्रह में छत्रपति शिवाजी और गुरु गोविंद सिंह का चित्रित किया गया है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे ध्यान रखेंगे। स्वतंत्रता संग्राम में महात्मा गांधी को दो बार इसमें जो है देखा दिखाया गया है। इसी तरह सुभाष चंद्र बोस को भी यहाँ पर सलामी देते हुए चित्र को बनाया गया है। नेहरू जी को भी शामिल किया गया था, लेकिन आखिरकार उन्हें हटा दिया गया था। तो इस तरह से रविन्द्रनाथ टैगोर और इन लोगों का भी चित्र इसमें डाला गया है। तो ये आप देख सकते हैं कि हमारा संविधान लिखित के साथ साथ सचित्र भी है और ये सारे चित्र किसी न किसी या जैसे कह सकते हैं कि विशेष व्यक्ति, भौगोलिक उससे, हाँ, धर्म से, इन सभी क्षेत्रों से लिया गया है। तो आशा करता हूं कि आज के वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा। आज के लिए आप लोगों के लिए होमवर्क है। होमवर्क यह है कि भारत और फ्रांस, अभी देख रहे होंगे कि भारत और फ्रांस के, यानी इस बार का जो रिपब्लिक डे में जो मुख्य अतिथि फ्रांस के राष्ट्रपति रहे, तो यह कौन सा ऐसा अवसर है फ्रांस के अभी तक कितनी बार फ्रांस के राष्ट्रपति ने भारत के रिपब्लिक डे पर मुख्य अतिथि के रूप में भाग लिया है? पहला प्रश्न। दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न है, वैभव फेलोशिप योजना क्या है? तीसरा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि संविधान की प्रस्तावना को संविधान सभा के समक्ष कब रखा गया था? इन तीन प्रश्नों के उत्तर आप लोग जरूर दीजिएगा। आशा करता हूं कि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा और यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और इन प्रश्नों के उत्तर देना ना भूलें। धन्यवाद।